उसी का टोटका है। वो महात्मा बहुत पहुंचे हुए हैं, तेरे विषय में उन्होंने सब कुछ सत्य कहा।
अच्छा, मैं भी तो सुनूं मेरे विषय में क्या सत्य कहा उन्होंने।
उन्होंने ये कहा कि आप अत्यंत उदार हृदय के हैं, हाँ, आप न्यायप्रिय हैं, अत्यंत बुद्धिमान हैं, आप किसी का दुख नहीं देख सकते हैं, लोग आपसे ईर्ष्या रखते हैं।
शारदा महोदया, ये वही सारी बातें हैं जो किसी के भी विषय में कही जाएं तो सही लगती हैं।
उन्होंने ये भी बोला कि आप अपनी बुद्धि के कारण संकटों में फंसते हैं।
किंतु इस बार तो गुरुवर संकट में फंस गए हैं और उन्हें बंदी गृह से बाहर निकलने का कोई रास्ता ही नहीं सूझ रहा। ऊपर से महाराज हैं जो कुछ सुनने को तैयार ही नहीं है।
देखा देखा देखा, अब तक टोटका किया भी नहीं और ये बच गए। हाँ, अपितु मुझे पूर्ण विश्वास है कि उस तथाचार्य की जगह तू बंदीगृह में होता। चल अब बातें बनाना बंद कर और महाराज ने जो टोटका दिया है वो कर। चल लगा इसे द्वार के ऊपर,
किंतु अम्मा, मैं अच्छा लगा रहा हूँ, मैं ये पोटली द्वार पे लगाता हूँ।
सही से लगाना।
हाँ। अच्छी।
एक काम ढंग से नहीं करता। चल नीचे उतर, चल उतर उतर नीचे उतर। <laughs> सारा कोयला गिरा दिया।
अरे यार, कोयले से मेरा मुख काला हो गया है, उसकी चिंता नहीं है, अपने कोयले की चिंता है। मुख धुलाई के स्थान पर पुत्र पिटाई हो रही है। वाह वाह अम्मा वाह।
जा अब मुंह धो और पक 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 मुर्गा बन।
अक्का, हमने ना शिवजी को भोग लगाने के लिए कद्दू के लड्डू बनाए हैं। <laughs> शिवजी भी अत्यंत प्रसन्न हो जाएंगे। <laughs>
हमें तो भय है कि कहीं शिवजी इन कद्दू के लड्डुओं का भोग लगने पे क्रोधित होकर तांडव ना करने लगे।
रुकिए छोटी महारानी, रहने दीजिए। शिवजी को कद्दू पसंद नहीं है।
अलख निरंजन, अलख निरंजन, जय शिव शंकर, जय भोले। प्रेम पूर्वक भोले बाबा को जो भी अर्पित करोगी वो स्वीकार कर लेंगे। चढ़ाना चाहो तो चढ़ा भी सकती हो, नहीं भी चढ़ा सकती हो, किंतु हम चाहते हैं चढ़ा दो।
ये लीजिए बाबा, प्रसाद लीजिए।
हम प्रसाद खा भी सकते हैं, नहीं भी खा सकते।
परंतु बाबा, ये तो भगवान जी का प्रसाद है ना, ये तो आपको खाना ही पड़ेगा। लीजिए।
अब तुम कहती हो भोले बाबा का प्रसाद है तो खा लेते हैं।
कर दिया काम लड्डुओं ने।
मेरे दांत टूट गए।
बाबा, हम इनकी ओर से क्षमा चाहते हैं, हम क्षमा प्रार्थी हैं।
हम क्षमा कर भी सकते हैं, नहीं भी कर सकते हैं, किंतु हम क्षमा कर देते हैं क्योंकि हम जानते हैं तुम दोनों अपने पति अर्थात महाराज Krishna Devaraya के लिए अत्यंत चिंतित हो, उनके प्राणों की रक्षा करने के लिए शिव से प्रार्थना करने आई हो।
जी।
अब शकुन की काली छाया पड़ चुकी है।
ये आप क्या कह रहे हैं बाबा?
वही कह रहा हूं जो घटित होने वाला है। महाराज के प्राण संकट में हैं।
किंतु बाबा, आप इतना विश्वास के साथ कैसे कह सकते हैं?
हम कह भी सकते हैं, नहीं भी कह सकते हैं, किंतु हम कहेंगे क्योंकि हम देख रहे हैं महाराज की ओर काल तीव्र गति से बढ़ रहा है। महाराज के सिंहासन में अग्नि लगना और राजगुरु को ब्रह्म मुहूर्त में स्वप्न का आना, ये मात्र संयोग है। ये सभी घटनाएं संकेत दे रही हैं तुम्हारे पति अर्थात महाराज Krishna Devaraya के प्राण अत्यधिक संकट में हैं। आज से लेकर आने वाले पूर्णिमा तक उनके प्राणों पर घोर संकट है।
कैसे हो प्यारे मित्रों? तो चलिए अब समय हो चला है आज की पहेली पूछने का, जो है सर पर उसके देखा मटका, मटके को घर लाकर पटका, कुछ को खाया कुछ को फेंका, मटके का पानी भी गटका। सोचिए सोचिए इसका उत्तर क्या हो सकता है। और आप तो जानते ही हैं इसका उत्तर, जो हाँ मैं धारावाहिक के अंत में दूंगा।
बाबा, तो फिर आप कोई ऐसा उपाय बताइए जिससे महाराज के प्राणों पर आया हुआ संकट टल जाए।
हम बता भी सकते हैं, नहीं भी बता सकते,
बताइए बाबा, बताइए।
कृपया बताइए बाबा।
किंतु बता देते हैं।
ये तीन अंगूठियां हैं, तुम्हारे पति यानी महाराज Krishna Devaraya की उंगलियों में पहना देना।
जी।
परंतु उनके प्राणों की रक्षा कुछ समय के लिए ही होगी। अलख निरंजन।
जी बाबा, धन्यवाद बाबा, धन्यवाद
धन्यवाद बाबा।
रुकिए बाबा, बाबा कोई ऐसा उपाय बताइए ना जिससे उनके प्राणों के सदैव के लिए रक्षा हो सके।
तुम कल इसी समय यहां मुझसे भेंट कर भी सकती हो और नहीं भी कर सकती।
जी जी, अवश्य करेंगे, अवश्य करेंगे।
हम मिलेंगे।
और तुम ये पथरीला लड्डू लेकर दोबारा मत आना। अलख निरंजन।
ओ अमेश्वरी, अब तो बता दो मुझे इस मुर्गा आसन में क्यों बिठाया है?
हाँ, अब इसी पक पक पका मुर्गा आसन की अवस्था में इस आंगन के पूरे 101 चक्कर लगा।
हैं?
बैठ।
रामा, ये टोटका तुझे संकट से बचाने के लिए दिया है साधु ने या तुझे संकट में डालने के लिए?
ओ अमेश्वरी, ऐसी अवस्था में इस आंगन का एक चक्कर लगाना भी कठिन है और तुम मुझे 100 चक्कर लगाने को कह रही हो। अरे इतने चक्कर तो स्वयं मुर्गा भी नहीं लगाएगा।
रामा, एक माँ की पीड़ा को समझ।
अरे ऐसी अवस्था में बैठे बैठे मेरे पैरों में जो पीड़ा हो रही है वो भी तो समझो अम्मा।
मैं तुझे बार बार ऐसे संकट में फंसता हुआ नहीं देख सकती।
वाह, अभी भी तो संकट में फंसा हुआ हूँ, वो देख रही हो।
तुझे मेरी सौगंध है, लगा 101 चक्कर लगा। चल
अरे लगा रहा हूँ, लगा रहा हूँ।
लगा, चल चल लगा, जल्दी जल्दी।
साधु ना जाने और किस किस घर में अंधविश्वास फैलाता रहेगा। गुरुवर को छुड़वाने के स्थान पर मुर्गा बनकर कूद रहा हूं मैं।
ग्रहण कीजिए महाराज।
महाराज, महाराज, हमने आपके लिए गाजर का हलवा बनाया है, जरा चख के बताइए कैसा बना है।
अवश्य चखेंगे, परंतु भोजन के पश्चात।
नहीं नहीं महाराज, भोजन के पश्चात नहीं, भोजन के साथ।
महारानी, क्या है कि भोजन में नमक है और हलवा मीठा, दोनों साथ में अच्छे नहीं लगेंगे।
महाराज, इस हलवे में भी नमक है।
क्या हलवे में नमक है?
हाँ। <laughs> हमने सोचा कि आज कुछ नया प्रयोग किया जाए। सभी लोग हलवा मीठा बनाते हैं, तो हमने आज नमक युक्त हलवा बनाया है। <laughs> महाराज ग्रहण कीजिए। महाराज आप ठीक तो है ना?
जल दीजिए। महाराज, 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 हे ईश्वर,
महाराज,
महाराज अब ठीक तो है?
हम कुशल से।
ये तीन अंगूठियां हैं तुम्हारे पति यानी महाराज Krishna Devaraya की उंगलियों में पहना देना।
छोटी महारानी, अंगूठियां। महाराज हाथ दीजिए।
और ये क्या कर रही हैं आप दोनों?
महाराज अंगूठी पहना रहे जिससे आप पर आया संकट टल जाए।
महाराज
कैसा संकट?
और महाराज हम मंदिर गए थे, वहां पे हमें बाबा मिले थे।
तुम्हारे पति अर्थात महाराज Krishna Devaraya के प्राण अत्यधिक संकट में है। आज से लेकर आने वाले पूर्णिमा तक उनके प्राणों पर घोर संकट है। ये तीन अंगूठियां हैं तुम्हारे पति यानी महाराज Krishna Devaraya की उंगलियों में पहना देना।
और देखिए महाराज, ये झूमर आप पर गिरते गिरते बच गया, कितना बड़ा अपशगुन होने वाला था।
महारानी, आप इसे अपशगुन कह रही हैं, परंतु ये अपशगुन नहीं है, अपितु इस बात का संकेत है कि हमारा भाग्य हमारा साथ दे रहा है। तभी तो आपकी दृष्टि इस गिरते हुए झूमर पर पड़ी और आपने हमें समय रहते सचेत कर दिया, अन्यथा ये झूमर सीधा हमारे सर पर आ गिरता। ये अपशगुन नहीं, अपितु शुभ शगुन है।
महाराज आप कुछ भी कहें, परंतु हमारा हृदय नहीं मान रहा है।
हाँ महाराज, हमारे हृदय की शांति के लिए आप ये अंगूठियां पहन लीजिए।
उचित है। किंतु ये साधु बाबा हैं कौन?
सास बहू के अंधविश्वास ने पीड़ित कर रखा है, ठीक तरह से चला भी नहीं जा रहा।
राजगुरु को बंदी बना लिया गया है।
उचित ही हुआ, महाराज का अपमान करने का यही दंड होना चाहिए।
किंतु गुरुवर को ऐसा क्या हुआ कि उन्होंने महाराज के कान खींच लिए?
बहुत दुख हो रहा है अपना बुढ़ा कारागार में, परंतु हमारे राजगुरु बनने का रास्ता एकदम साफ हो गया।
हाँ मनी, अफसोस, हर दिन होली होगी, हर रात दिवाली होगी, आनंद आ जाएगा। रुको रुको रुको, फल वाले, फल वाले,
इधर इधर। ताजे ताजे फल
हैं। ये ताजे ताजे फल लेके कहाँ जा रहे हो?
वो भी धनी मनी के बिना भोग लगाए, ऐसा कैसे हो सकता है?
मनी, ये सेब तो मैं ले लूंगा।
ले ले, जो मर्जी बोले धनी। हाँ
ये एक आध।
अब जाओ, चलो जाओ
जाओ जाओ जाओ।
किंतु फल का मूल्य तो आपने चुकाया ही नहीं।
<laughs> हमसे फल का मूल्य मांग रहे हो, होने वाले राजगुरु से?
चुपचाप निकल लो यहाँ से, अन्यथा राजगुरु बनने के पश्चात तुम्हें जीवन भर के लिए कारागार में डलवा देंगे। जा निकल लो।
बुद्धन,
मैंने मैं केला तो छील के खाऊंगा।
छील के ही खाते ही नहीं, ऐसा कैसे खा गए?
रामा देख इन दोनों धूर्तों को, बेचारे फल वालों को लूट रहे हैं। कुछ कर रामा।
हाँ बंधु, जब संपूर्ण विजयनगर में ही अंधविश्वास फैला हुआ है तो अंधविश्वास का सहारा लेकर ही इस फल वाले का कुछ भला किया जाए। देखता जा।
अच्छा मूर्ख बनाया उसको।
हम बहुत चंट हैं।
धनी मनी
प्रणाम पंडित रामा कृषण जी।
प्रणाम। इतने सारे ताजे ताजे फल कहाँ से तोड़कर लाए?
कैसी बात कर रहे हैं पंडित रामा कृषण जी, हम कहीं से तोड़ के नहीं लाए हैं, फल वाले से लिए।
अच्छा लिए हैं?
हाँ।
कहीं उस बुद्धन फल वाले से तो नहीं लिए, वो भी मुफ्त में?
हाँ।
क्यों? अरे रे, ये क्या कर दिया, अब कौन बचाएगा तुम दोनों को? ना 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 ना, ऐसा नहीं होना चाहिए था। तुम दोनों को ज्ञात नहीं है, वो बुद्धन फल वाला जो है ना, वो अत्यंत अपशकुनी है। जो भी उससे मुफ्त में फल लेता है वो सीधा कारागार पहुंच जाता है।
हम नहीं मानते आपकी बात।
नहीं मानते?
ना।
मत मानो, किंतु इतना ज्ञात कर लो कि तुम दोनों से पूर्व गुरुवर ने भी उससे मुफ्त में फल लिए थे। गुरुवर कहाँ पहुंच गए?
कारागार।
हाँ, उनसे पूर्व महामात्य प्रलयंकर ने भी बुद्धन से मुफ्त में फल लिए थे, वो कहाँ पहुंच गए?
कारागार।
उनसे भी पूर्व महामात्य कहकाला ने बुद्धन से मुफ्त में फल लेकर खाए थे, वो कहाँ पहुंच गए?
कारागार।
हाँ, अब तुम दोनों की बारी है, तुम दोनों कहाँ पहुंचोगे?
हाँ
नहीं नहीं पंडित रामा कृष्णा जी, हम तो फल वाले को फल का मूल्य चुकाने ही वाले थे, है ना?
हाँ हाँ है तो विलंब किस बात की है, अभी चुका दीजिए। बुद्धन भाई इधर आना आना। धनी मनी तुम्हारे फल का मूल्य चुकाना चाहते हैं, चुकाइए चुकाइए।
हाँ चुकाना चाहते। ये लो, ये लो फल का मूल्य, ये लीजिए।
धन्यवाद पंडित रामाकृष्ण।
देखा कैसे कारागार जाने से बचा लिया तुम दोनों को। वैसे एक बात बताऊं, ये अपशकुन वपशकुन जैसा कुछ होता नहीं है, ये सारी अंधविश्वास की बातें हैं, इन बातों पर विश्वास नहीं करना चाहिए। क्या छोड़ो, ये बताओ कि तुम दोनों ने गुरुवर को किसी साधु या महात्मा से भेंट करते हुए देखा है?
नहीं तो।
किंतु क्यों?
कुछ नहीं कुछ नहीं, जाओ यहाँ से, जाओ जाओ जाओ
जाओ जाओ जाओ, चलो आओ धनी।
इन दोनों ने भी गुरुवर को किसी के साथ नहीं देखा। उधर गुरुवर महाराज के समक्ष अपना मौन नहीं तोड़ रहे और कुछ भी करके गुरुवर को बंदी गृह से बाहर निकालना ही है, किंतु कैसे?
छोटी महारानी, बाबा अभी तक नहीं आए।
अलख निरंजन।
आ गए बाबा।
प्रणाम बाबा।
प्रणाम
सौभाग्यवती भव।
बाबा, महाराज पर झूमर गिरते गिरते बच गया, अन्यथा कुछ भी अनर्थ हो सकता था।
हाँ बाबा, और हमने आपकी दी हुई ना सारी अंगूठी महाराज को पहना दी है। ये लीजिए संतरे की दाल, ग्रहण कीजिए।
संतरे की दाल
आपके लिए बनाई है।
हम इसे ग्रहण कर भी सकते हैं, नहीं भी कर सकते, किंतु करेंगे नहीं,
किंतु क्यों नहीं करेंगे?
क्योंकि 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 हमारा उपवास है।
उपवास है। अब बाबा कृपया कर कोई ऐसा उपाय बताइए जिससे महाराज के प्राणों पे लगा ग्रहण सदैव के लिए टल जाए।
उपाय तो है, हम बता भी सकते हैं, नहीं भी बता सकते हैं, किंतु बताएंगे नहीं,
हाँ? किंतु क्यों नहीं बताएंगे?
हाँ?
क्योंकि वो उपाय बहुत ही कठिन है, तुम दोनों कर नहीं पाओगे।
बाबा, हम उनकी पत्नी हैं और महाराज के प्राणों की रक्षा हेतु हम कुछ भी कर सकते हैं। हम आपसे हाथ जोड़कर निवेदन करते हैं, कृपया कर आप हमें वो उपाय बताइए, कृपया कर उपाय बताइए।
ठीक है, किंतु क्या महाराज इस उपाय के लिए तैयार हो जाएंगे?
हाँ हाँ, अब हम महाराज को किसी भी भांति बना लेंगे, आप बस उपाय बताइए।
महाराज के प्राण बचाने का एक ही उपाय है।
क्या तीसरा विवाह? हम नहीं मानते इन अंधविश्वास को।
नहीं महाराज, हमें उन बाबा की कही एक एक बात पर पूर्ण विश्वास है। आपके प्राण संकट में महाराज, आप स्वयं देखिए ना, निरंतर कोई ना कोई अपशगुन हो ही रहा है।
और महाराज, ये हम दोनों के लिए भी बहुत बड़ी बात है कि हम स्वयं आपसे कह रहे हैं कि आप तीसरा विवाह कर लीजिए, क्योंकि हम दोनों के लिए आपके प्राणों से बढ़कर और कुछ भी नहीं है।
हाँ महाराज, आप बस हाँ कर दीजिए। इस पूर्णिमा से पूर्व ये विवाह हो जाना चाहिए।
हम तीसरा विवाह नहीं करेंगे, कभी नहीं।
नहीं महाराज, महाराज,
महाराज!
छोटी महारानी, अब क्या होगा?
गुरुवर, मुझे क्षमा कर दीजिए, किंतु मैं क्या करूं? आप अपना मौन व्रत तोड़ने को तैयार नहीं हैं, और जब तक आप अपना मौन व्रत नहीं तोड़ेंगे मैं आपको बंदी गृह से मुक्त कैसे करवा पाऊंगा? आप कृपा करके बताइए कि आपको वो साधु कब और कैसे मिला? गुरुवर, आज आपके समक्ष सर्प था, किंतु फिर भी आपने अपना मौन व्रत नहीं तोड़ा, अपनी सहायता के लिए किसी को नहीं बुलाया। यदि वो सर्प असली होता तो आपके प्राण भी जा सकते थे गुरुवर। आज महाराज के प्रति आपके अंदर निष्ठा देखकर मेरे हृदय में भी आपके प्रति आदर और स्नेह और बढ़ गया है। अब तो कुछ बोलिए गुरुवर, अब तो कुछ बताइए। लिखकर बताएंगे? हाँ आइए। हाँ, 10 बार हमने महाराज के कान खींचे हैं, बस एक बार और शेष है। आप यदि हमारे लिए इतना कर सकें कि किसी भांति एक बार हमें महाराज के सामने ले आए तो हम उनके कान एक बार और खींच लें तो उनके प्राणों की रक्षा हो जाएगी। गुरुवर, आप महाराज के कान एक बार और खींचेंगे?
पंडित रामाकृष्णा, आपको महाराज ने इसी समय दरबार में बुलाया है।
हमें उन बाबा की कही एक एक बात पर पूर्ण विश्वास है। आपके प्राण संकट में महाराज, आप तीसरा विवाह कर लीजिए, क्योंकि हम दोनों के लिए आपके प्राणों से बढ़कर और कुछ भी नहीं है।
प्रणाम महाराज, आप यहाँ इस प्रकार अकेले अंधकार में बैठे हैं।
हाँ पंडित रामाकृष्णा।
सब कुशल तो है ना महाराज?
नहीं पंडित रामाकृष्णा, सब कुशल नहीं है, इसीलिए तो आपको बुलवाया है।
आदेश दे महाराज।
पंडित रामाकृष्णा, हम एक अत्यंत गहरे संकट में फंस गए हैं और समझ में नहीं आ रहा कि संकट का निवारण कैसे करें।
कैसा संकट महाराज?
एक साधु महात्मा है जिनका कहना है कि हमारे प्राण संकट में हैं और उन्होंने इस बात का विश्वास हमारी रानियों को भी दिलवा दिया है और साथ ही इस बात का विश्वास भी दिलवा दिया है कि केवल एक ही उपाय है जिससे हमारे प्राण बच सकते हैं।
और वो उपाय क्या है?
वो उपाय है पंडित रामाकृष्णा, हमारा तीसरा विवाह।
कैसे हो मित्रों? मैं जानता हूं आप सब आज प्रतीक्षा कर रहे हैं कि मैं कोई सरल पहेली आपसे पूछूं, तो चलिए मैं आपसे एक सरल पहेली ही पूछता हूं। बिना कान के सुनने वाला, रंग बिरंगा है मत वाला, है ना सरल पहेली? सोचिए सोचिए, इसका उत्तर सोचिए। मैं धारावाहिक के अंत में आपको इसका उत्तर बताऊंगा। तीसरा विवाह?
हाँ पंडित रामाकृष्णा, तीसरा विवाह। हम इस प्रकार के किसी भी अंधविश्वास में विश्वास नहीं करते, परंतु हम ये सोच रहे हैं कि कोई साधु भला इस तरह की बात क्यों करेगा?
महाराज, ये साधु जो कोई भी है उसके इस कृत्य के पीछे अवश्य ही कोई कारण है। उसने संपूर्ण विजयनगर में अपने अंधविश्वास की जड़ें फैला दी हैं। मेरे स्वयं के घर में उसका अंधविश्वास पहुंच गया है महाराज। उसने न केवल महारानियों को अपितु गुरुवर को भी अपने अंधविश्वास की चपेट में ले लिया है महाराज।
ये क्या कह रहे हैं आप?
वही जो सत्य है महाराज। मैंने विजयनगर के जन जन को उसके अंधविश्वास के जाल में फंसते हुए देखा है। सास बहू के अंधविश्वास ने पीड़ित कर रखा है, ठीक तरह से चला भी नहीं जा रहा।
मित्र, जब से हमने ये नारियल टांगा है तब से हमारा व्यवसाय बहुत अच्छी तरह से चल रहा है।
साधु बाबा ने कहा है चप्पल टांगने से मेरी कन्या का विवाह शीघ्र हो जाएगा।
गुरुवर ने जो आपके कान खींचे वो भी उस साधु के कहने पर ही खींचे थे। इस साधु ने गुरुवर के मन में ये अंधविश्वास बिठा दिया कि यदि वो आपके कान 11 बार खींचेंगे तो आपके प्राणों पर आया हुआ संकट टल जाएगा। और गुरुवर ये बात किसी और को ना बता दे, इसलिए उन्होंने गुरुवर को मौन व्रत लेने के लिए भी कहा। साथ ही साथ ये भी कहा कि यदि वो अपना मौन व्रत तोड़ देंगे तो आपके प्राणों पर आए हुए संकट के बादल नहीं छटेंगे। अन्यथा आप ही सोचिए महाराज, भला गुरुवर इस प्रकार आपका अपमान कभी कर सकते हैं?
आप उचित कह रहे हैं पंडित रामाकृष्ण, परंतु अब इस समस्या का निवारण कैसे करें? हमारी महारानियों ने तो हट कर रखी है कि यदि हमने ये तीसरा विवाह नहीं किया तो वो हमसे वार्तालाप बंद कर देंगी, अन्न जल ग्रहण करना त्याग देंगी।
इसमें महारानियों का दोष नहीं है महाराज, उस साधु ने ही आपके प्राणों का भय उत्पन्न किया है उनके हृदय में। वे आपसे अत्यधिक प्रेम करती हैं। अन्यथा आप ही सोचिए महाराज, इस जग में ऐसी कौन सी स्त्री होगी जो अपने जीते जी स्वयं अपने पति का विवाह करवाए?
कथन आपका सर्वथा उचित है पंडित रामाकृष्ण, परंतु इस तीसरे विवाह की दुविधा ने हमारी सोचने समझने की शक्ति को क्षीण कर दिया है। हमें तो कुछ सूझ ही नहीं रहा। अब आप ही कोई मार्ग सुझाइए।
विवाह महाराज?
विवाह?
जी महाराज, इस साधु का आपके इस विवाह से अवश्य ही कोई लाभ होगा, क्योंकि बात अब आपके तीसरे विवाह पर पहुंची है। आप ही सोचिए महाराज, आपके तीसरे विवाह से किसी साधु को क्या लाभ हो सकता है? और इस साधु ने दोनों महारानियों को आपके तीसरे विवाह के लिए मना भी लिया है। अतः इस साधु का और आपके तीसरे विवाह का कोई ना कोई संबंध अवश्य है। और अब इस साधु का भेद खोलने के लिए आवश्यक है कि आप इस तीसरे विवाह के लिए हाँ कर दें।
एक उपाय और भी है। यदि हम इस साधु को बंदी बना ले तो वो स्वयं ही सब स्वीकार कर लेगा कि वो ये सब क्यों कर रहा है।
महाराज, आप भूल रहे हैं कि अंधविश्वास दो शब्दों से बना है, अंध और विश्वास। और विजयनगर की प्रजा इस साधु पर अंधविश्वास करने लगी है, इसकी बातें अंध भक्तों की भांति मानने लगी है, क्योंकि विषय आस्था से जुड़ा है। ऐसे में यदि साधु को बंदी बना लिया जाए तो कहीं ना कहीं प्रजा में असंतोष व्याप्त हो सकता है। इसलिए हमें जब तक इस साधु के विरुद्ध कोई पर्याप्त साक्ष्य नहीं मिल जाता, ऐसा नहीं करना चाहिए।
अच्छा, तो आप ये कहना चाहते हैं कि पर्याप्त साक्ष्य के अभाव के कारण हम तीसरा विवाह कर लें?
नहीं महाराज, मैंने आपको तीसरा विवाह करने को नहीं कहा। मैंने आपको विवाह करने हेतु मात्र हाँ करने को कहा है, क्योंकि बात जब आपके विवाह की निकली है तो उस साधु ने अवश्य ही किसी कन्या के विषय में भी बताया होगा।
हाँ, बताया तो था, विजयनगर राज्य के साथ लगे राज्य वैभवगढ़ में एक गांव है, वैजयंती पल्ली। कन्या वहीं की है।
तो ये मामला वैसा ही है जैसा मैंने सोचा था। महाराज, आप इस विवाह के लिए हाँ कर दीजिए, तत्पश्चात मैं स्वयं वैजयंती पल्ली जाऊंगा उस कन्या के पिता से इस विवाह के विषय में बात करने।
अर्थात
समस्या विकट रामा प्रकट, समस्या विकट रामा प्रकट।
और इस प्रकार समस्त विजयनगर के समक्ष उस साधु का भेद खुल जाएगा।
उचित है पंडित रामाकृष्ण, परंतु कुछ गड़बड़ नहीं होनी चाहिए।
गड़बड़ तो होगी महाराज, किंतु उस साधु के साथ मैं इसी समय वैजयंती पल्ली के लिए निकलता हूं महाराज। किंतु जाने से पूर्व आपसे एक निवेदन है, कृपया करके गुरुवर को बंदीगृह से मुक्त करा दें। उन्होंने जो कुछ भी किया आपके प्राणों की रक्षा हेतु किया महाराज।
पंडित रामाकृष्ण, हम ये मानते हैं कि गुरुवर ने जो कुछ भी किया हमारे प्राणों की रक्षा हेतु किया। गुरुवर हमारे लिए पिता तुल्य हैं। बाल्यकाल से ही हमने सभी नीतियों की शिक्षा गुरुवर से ही ली है और ये शिक्षा भी गुरुवर ने ही हमें दी है कि विजयनगर के राज सिंहासन और उस पर आसीन राजा का सम्मान सर्वोपरि होता है, और स्वयं गुरुवर ने ही भरे दरबार में इन दोनों का ही अपमान किया है। अपने इस अपराध की क्षमा तो गुरुवर को मांगनी ही होगी, वो भी अपनी जिह्वा से।
आप उचित कह रहे हैं महाराज। मैं आपको आश्वस्त करता हूं कि गुरुवर स्वयं अपनी जिह्वा से आपसे क्षमा मांगेंगे। बस आप उन्हें मुक्त करने का आदेश दे दें।
ए शिव शंभो, हमें इस कारागार से मुक्त करवा दीजिए, जिससे कि हम एक बार और महाराज के कान खींच लें और उनके प्राणों पर आया संकट टल जाए।
प्रणाम गुरुवर, महाराज ने आपको मुक्त करने का आदेश दे दिया है। हाँ, किंतु आपने जो महाराज का अपमान किया है ना, उसके लिए आपको उनसे क्षमा मांगनी होगी।
जय हो शिव शंभू, अवसर प्राप्त हो गया। अब हम महाराज के कान खींच के रहेंगे। ठीक है पंडित रामाकृष्ण, हम महाराज से क्षमा मांग लेंगे, मांग लेंगे, मांग लेंगे।
अरे ऐसे नहीं, जीहवा से बोलकर अपना मौन व्रत तोड़कर उनसे क्षमा मांगनी होगी।
पंडित रामाकृष्ण जी, आपके वैजयंती पल्ली जाने हेतु पालकी तैयार है।
उचित है।
वैजंती पल्ली, वैजंती पल्ली जा रहा हूं मैं। गुरुवर, महाराज तीसरा विवाह कर रहे हैं। हाँ, इसीलिए वैजंती पल्ली जा रहा हूँ। वो क्या है कि तीसरी महारानी वैजंती पल्ली की निवासी है ना, तो उनके पिता से महाराज के रिश्ते की बात करने जा रहा हूँ।
क्या महाराज का तीसरा विवाह, वो भी हमसे कोई विचार विमर्श किए बिना, और आपको विवाह की जिम्मेदारी दे दी गई, जबकि हम मरे नहीं हैं, जीवित हैं। हम आपको अकेले नहीं जाने देंगे।
आप रहने दीजिए, सारी बात मैं कराऊंगा।
अरे ऐसे कैसे? हम राजगुरु हैं, महाराज हमारे पुत्र जैसे हैं।
रामा, गुरुवर मानने वाले नहीं है, ये तो तेरे साथ जाकर ही रहेंगे।
हाँ बंधु, क्या करूं? यदि यहाँ इन्हें छोड़कर गया और उन्होंने पुनः महाराज के साथ दुर्व्यवहार किया तो ये तो फिर से संकट में फंस जाएंगे। किंतु ये अभी मौन है, सोचता हूं ले चलूं। जब कुछ बोलेंगे ही नहीं तो गड़बड़ कहां से होगी? उचित है, उचित है, आप भी मेरे साथ चलिए।
परंतु महाराज तीसरा विवाह क्यों कर रहे हैं?
आप चलिए तो सही, मैं सब कुछ रास्ते में बताता हूं, चलिए। अरे गुरुवर, जाइए जाइए, निकलिए। अच्छा सुनिए, आपसे निवेदन है कि विवाह की बात मुझे करने दीजिएगा, आप शांत रहिएगा।
आपके कहने का तात्पर्य क्या है? अरे हम क्यों शांत रहेंगे? महाराज के पूर्व में भी दोनों विवाह की बात हमने ही की थी और तीसरे विवाह की बात भी हम ही करेंगे।
क्यों अम्मा की भांति व्यवहार कर रहे हैं, कुछ समझ में नहीं आ रहा मुझे। आप मौन व्रत में हैं और आपके भाव भंगिमाएं देखकर आपकी बात का कोई और अर्थ ना निकालने बोलो, इसलिए कृपा करके शांत रहिएगा गुरुवर। अब चलिए, मत कीजिए, चलिए चलिए।
अरे आप तो हमारे अतिथि हैं, मिष्ठान ग्रहण कीजिए।
तो विवाह की बात आगे बढ़ाते हैं जी। तो ये कह रहे हैं कि ये भी विवाह करना चाहते हैं, तो यदि इनके योग्य कोई कुमारी वृद्धा हो तो अवश्य बताइएगा। हाँ, कह रहे हैं कि इन्होंने पहले भी दो बार विवाह किया था, किंतु दुर्भाग्यवश दोनों ही बार इनकी पत्नियां इन्हें छोड़कर भाग गई।
देखिए, इनके मस्तिष्क पर ना आघात पहुंचा है, इसलिए ऐसा दुर्व्यवहार कर रहे हैं। आप तनिक सांत्वना दे दीजिए।
अच्छा। अरे गुरुवर, शांत हो जाइए, शांत हो जाइए, पधारिए। देखिए, हमारे दूर की एक बड़ी बहन है, उसका विवाह अब तक नहीं हुआ है, उसी के साथ हम आपका विवाह करवा देंगे।
बस। हाँ, तो आप क्या कह रहे थे?
देखिए पंडित रामाकृष्णा, वैसे तो हमारी कन्या के लिए दूर दूर से अविवाहित युवकों के रिश्ते आ रहे हैं, किंतु फिर भी हमने आपके महाराज के साथ अपनी कन्या का विवाह करने की अनुमति दी है। ये हाथ जोड़कर क्या कहा इन्होंने?
ये कह रहे हैं कि आप अत्यंत ही नेक पुरुष हैं, आपका अभिनंदन है ना गुरुवर?
वैसे तो हमारी कन्या के लिए पड़ोसी देश के अविवाहित राजकुमार का रिश्ता आया है, किंतु हमने फिर भी आपके महाराज के साथ अपनी पुत्री का विवाह कर रहे हैं।
यदि उस साधु का भेद नहीं खोलना होता तो अभी इस विवाह के लिए ना कर देता, किंतु योजना को सफल बनाना है, अतः शांत ही रहना पड़ेगा।
अरे जाइए जाइए, आपने हमारे महाराज को कम समझ रखा है। ये तो आपका सौभाग्य है कि महाराज Krishna Devaraya से आपका संबंध जुड़ रहा है। यदि आपको अपने पर इतना ही घमंड है तो नहीं करना हमें ये रिश्ता। महाराज का अपमान हम सहन नहीं कर सकते। चलिए पंडित रामाकृष्णा।
बस शांत हो जाइए गुरुवर, गुरुवर और शांत हो जाइए।
देखिए पंडित रामाकृष्णा, हमें तो लगता है ये क्रोधित हो रहे हैं और इस विवाह के लिए मना कर रहे हैं। यदि ऐसा है तो ठीक है, रहने दीजिए ये विवाह।
मेरी मति मारी गई थी जो इन्हें साथ ले आया। ये बोलते हैं तब भी बवाल करते हैं और मौन रहते हैं तब भी बवाल करते हैं। गुरुवर शांत रहिए आप। और आप कहाँ इनकी बातों में आ रहे हैं? मैंने आपसे कहा ना कि मैंने कहा ना इनके मस्तिष्क पे आघात पहुंचा है, इसलिए ऐसा दुर्व्यवहार कर रहे हैं। आप तनिक यहाँ आइए, मैं आपको हमारे राज्य की कुछ रीति रिवाजों के विषय में मुझे प्रतीत होता है गुरुवर को अत्यधिक भूख लगाई है, इन्हें कुछ खिला दीजिए। हाँ हाँ, संभाल के खिलाइए खिलाइए खिलाइए। हाँ, तो हमारे राज्य की कुछ रीति रिवाजें, कुछ रस्में हैं जिन्हें निभाना आवश्यक है, उसके बाद ही विवाह संपन्न हो पाएगा। तो उस विषय में मैं आपको बता देता हूँ। जी।
ये कैसी रस्में हैं?
अब रस्में तो रस्में ही हैं, युगों से चली आ रही हैं, मैंने तो बनाई नहीं है, और इन रस्मों के बिना विवाह संपन्न भी नहीं हो सकता।
ठीक है, मुझे स्वीकार है। आपके महाराज से अपनी कन्या का विवाह करने के लिए मैं ये सभी शर्तें और रस्में निभाऊंगा।
बहुत अच्छे, बहुत बहुत धन्यवाद आपका, बहुत अच्छे। कुछ नहीं गुरुवर, इन्हें समझा रहा था, अपने दुर्व्यवहार के लिए क्षमा मांग रहे थे। गुरुवर भी प्रसन्न हो गए। हाँ हाँ हाँ। तो आप सब कल प्रातःकाल बारात लेकर काली मंदिर पहुंच जाइएगा। वहां माँ का आशीर्वाद लेने के पश्चात महल में ही सादी पद्धति से विवाह संपन्न होगा। अतः आप कुछ लोगों को ही लेकर आइएगा।
जी अवश्य।
ठीक है, आज्ञा दें, प्रणाम। चलिए गुरुवर। हाँ हाँ चलिए, आप बाद में खिलाऊंगा, बाद में खिलाऊंगा। चलिए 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 चलिए। गुरुवर चुप, और सुनिए, तैयार रहिएगा, विजयनगर पहुंचकर आपको महाराज से क्षमा मांगनी है।
इन्हें क्या पता कि हम क्षमा नहीं मांगेंगे, अपितु कल विवाह के समय महाराज के कान एक बार और खींचेंगे। विजयनगर पहुंचते ही हम गायब हो जाएंगे।
के पश्चात आप शारदा देवी और वो कन्या समझते रहिएगा।
अरे नहीं नहीं महाराज, ये आप कैसी बातें कर रहे हैं? ना तो मेरा दूसरा और ना ही आपका तीसरा विवाह होगा, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। ना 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 ना, अब आप अनुमति दे महाराज।
रुकिए, गुरुवर कहाँ है? वो भी तो गए थे ना आपके साथ। आपके कथनानुसार हमने उन्हें कारागार से मुक्त तो कर दिया है, परंतु उन्होंने अभी तक अपने अपराध की क्षमा नहीं मांगी।
अब क्या बताऊं महाराज, वो तो अपना मौन व्रत तोड़ने को तैयार ही नहीं है। अब भी आपके प्राणों की रक्षा करना चाहते हैं, और तो और आपके विवाह के बारे में सुनकर प्रसन्न भी हो गए। मेरे साथ गए थे वैजयंती पल्ली, तो यात्रा की तनिक थकान हो गई है। कल जैसे ही उनका मौन व्रत टूटेगा ना, वो आपसे क्षमा मांग लेंगे। ये गुरुवर कहाँ गायब हो गए? कहीं फिर से झाड़ियों के पीछे तो नहीं छिप गए? नहीं नहीं नहीं, कल मैं महाराज को क्या उत्तर दूंगा? प्रणाम महाराज। अरे ये गुरुवर कहाँ हैं? कहीं पुनः कुछ गड़बड़ ना कर दें।
अरे, ये तो वही साधु महात्मा हैं जिन्होंने हमसे कहा था कि हम महाराज के कान 11 बार खींचे, जिससे महाराज के प्राणों की रक्षा हो सके। किंतु ये यहां क्या कर रहे हैं? हाँ, अवश्य महाराज के प्राणों की रक्षा हेतु ही आए होंगे।
सभी जन कृपया अपने अपने नेत्र मूंद कर देवी मां की आराधना करें।
हाँ, अवसर सही है। महाराज और सारे लोग आंखें बंद किए हुए हैं। हम अभी जाकर महाराज के कान खींच देते हैं।
रामा, नेत्र खोल, वो देख गुरुवर।
ये गुरुवर भी मानने वाले नहीं हैं। महिला बनकर आ गए महाराज का कान खींचने। बस बस, देवी माँ का आशीर्वाद सबको प्राप्त हुआ। अब समय है विवाह के प्रथम रस्म का, जो कन्या के पिता करेंगे। महोदय, रस्म आरंभ करें।
ये रस्म तो उसके साथ निभाई जाती है जो वर का सबसे विश्वास पात्र हो अथवा जिस पर वर को सर्वाधिक विश्वास हो, अर्थात जो वर का सहबाला बने। उचित कहा ना हमने?
जी जी, उचित कहा। तो महाराज, यहाँ इस समय ऐसा कौन है जिस पर आपको सर्वाधिक विश्वास है?
प्रणाम बाबा।
खुश रहो, सदा सुखी रहो।
हम आपके आभारी हैं कि हमारे प्राणों की रक्षा हेतु आपने हमारे तीसरे विवाह का सुझाव दिया। हमें पूर्ण विश्वास है कि जब तक आप हमारे साथ हैं हमारे प्राणों पर कोई संकट नहीं आ सकता। पंडित रामाकृष्ण, सत्य तो यह है कि इस समय हमें संपूर्ण विश्व में सर्वाधिक विश्वास
अवश्य महाराज हमारा ही नाम लेंगे।
आदरणीय महात्मा जी पर है।
इनका विश्वास ही तो है जिसके चलते हम ये तीसरा विवाह कर रहे हैं।
ये साधु महाराज कब से विश्वास प्रिय हो गए?
अति उत्तम। तो इस तरह से तो आपके सहबाला साधु महात्मा ही बने, क्यों महात्मा जी?
सहवाला बनना तो सौभाग्य की बात है। हम सहवाला बन भी सकते हैं, नहीं भी बन सकते हैं, किंतु बनेंगे अवश्य।
तो महोदय आइए और रस्म आरंभ कीजिए।
तो क्या मुझे इनके साथ रस्में पूरी करनी होंगी?
हाँ, किंतु बात क्या है, आप तनिक चिंतित दिख रहे हैं।
नहीं नहीं।
हाँ, उचित है। और महात्मा जी, आप ये रस्म और बाकी की दोनों रस्में पूरी तरह निभाएंगे ना? महाराज के विवाह का प्रश्न है, यदि रस्में उचित प्रकार से नहीं निभाई गई तो विवाह संपन्न नहीं हो पाएगा। आप पीछे तो नहीं हटेंगे?
हम पीछे हट भी सकते हैं, नहीं भी हट सकते, किंतु हटेंगे नहीं।
प्रणाम मित्रों, कैसे हैं आप सब? अब बारी है आज की पहेली की। आज की पहेली है, वो पक्षी नहीं है किंतु उड़ सकता है, सीधा नहीं उल्टा होकर सो भी सकता है। बूझिए ये क्या हो सकता है? इसका उत्तर मैं आपको धारावाहिक के अंत में दूंगा। महात्मा जी, आप ये रस्म और बाकी की दोनों रस्में पूरी तरह निभाएंगे ना? वचन दीजिए।
हम वचन दे भी सकते हैं, नहीं भी दे सकते हैं, किंतु हम वचन देते हैं कि हम पीछे नहीं हटेंगे।
हाँ, उचित है, उचित है। तो महोदय आइए और रस्म प्रारंभ कीजिए।
ये क्या किया बद्रीनाथ, तुमको ज्ञात नहीं कि रस्म क्या है, किंतु अब मुझे तो रस्म पूरी करनी ही होगी।
शारदा,
<laughs> शुरू कीजिए, <laughs> शुरू कीजिए।
अरे अरे, ये क्या कर रहे हैं आप?
महारानी, ये रस्म है, इन्हें पूरी करने दीजिए। हमारे यहाँ तीसरे विवाह में यदि इस प्रकार की रस्में पूरी ना की जाएं तो विवाह संपन्न नहीं हो सकता। ससुर जी आप कीजिए।
तो इस प्रकार पहली रस्म संपन्न हुई।
ये कौन सी रस्म है धनी?
अब हम सब विवाह मंडप की ओर प्रस्थान करते हुए दूसरी रस्म संपन्न करेंगे। शारदा,
ये कौन सी रस्म है? हमारी अनुपस्थिति में कुछ भी करवा रहे हैं पंडित रामाकृष्ण।
पंडित रामाकृष्ण।
महाराज,
पहली रस्म पूरी हो गई, अब हम सब विवाह मंडप की ओर प्रस्थान भी कर रहे हैं। आप भूलिएगा मत, यदि आज हमारा ये तीसरा विवाह हुआ तो आपका भी विवाह करवा कर ही रहेंगे।
नहीं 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 महाराज, ऐसा कुछ नहीं होगा, विश्वास रखें।
महाराज का तीसरा विवाह उनके प्राणों पर आया संकट टालने के लिए किया जा रहा है, परंतु ये महाराज के प्राणों का प्रश्न है। हम उनके कान 11वीं बार अवश्य खींचेंगे। हम किसी और उपाय पे भरोसा नहीं कर सकते।
तो अब दूसरी रस्म की बारी है जो कन्या के पिता सहबाला के साथ संपन्न करेंगे। महोदय, दूसरी रस्म आरंभ कीजिए।
हाँ पंडित रामाकृष्ण, करते।
अरे ये क्या हो रहा है?
रस्म हो रही है महात्मा जी, और रस्म में कोई भी कमी नहीं होनी चाहिए। और महोदय आप क्या कर रहे हैं? तनिक जोर से खींचिए ना।
अरे छोड़ो, अरे मुझे श्वान की भांति क्यों खींच कर लाए हो?
रस्म है महात्मा जी, आपने वचन दिया था ना कि सारी रस्में पूर्ण करेंगे, तो पूर्ण तो करनी पड़ेंगी ना।
पंडित रामाकृष्ण।
महाराज,
ये गुरुवर कहाँ है? माना कि हमारा ये विवाह नहीं होने वाला है।
हाँ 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 हाँ,
परंतु फिर भी वो हमारे पिता तुल्य हैं, उन्हें इस अवसर पर उपस्थित होना चाहिए।
वो यही है महाराज।
क्या?
यही शिवजी के मंदिर गए हैं आपके लिए हवन करवाने, बस आते ही होंगे। पंडित जी आप मंत्रोच्चारण आरंभ करें। आइए महाराज, आइए।
ओम आनो भद्राः क्रतवो यन्तु विश्वतो अदब्धासो अपरीतास उद्भिदः।
तेरी नजर उतारने जा रही है।
पंडित रामाकृष्ण।
जी महाराज।
अब तो विवाह के मंत्रोच्चार भी प्रारंभ हो गए हैं, आप कुछ करते क्यों नहीं? हमें ये विवाह नहीं करना।
मुझे ज्ञात है महाराज, तनिक धैर्य रखें, कुछ नहीं होगा।
धैर्य हम रखेंगे, आप स्मरण रखिएगा, यदि हमारा ये तीसरा विवाह हुआ तो आपका भी दूसरा विवाह होकर रहेगा।
नहीं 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 नहीं, नहीं होगा महाराज।
धनी, ये महिला कुछ जानी पहचानी सी लग रही है।
हाँ मनी, मुझे भी जानी पहचानी ही लग रही है।
अच्छा।
हाँ, तो अब बारी है तीसरे रस्म की, जो है नजर उतराई की रस्म। अम्मा, वो नजर उतारने वाली झाड़ू जरा कन्या के पिता को लाकर देना। अरे आप शीघ्र कीजिए, विवाह का मुहूर्त निकल जाएगा। आपको स्मरण है ना कि आपको इन्हें 21 बार झाड़ू से मारना है।
हाँ?
अरे बस करो, अरे बस करो, ये कैसी रस्में हैं?
अरे अरे महात्मा जी, ये रस्में तो युगों से सदियों से चली आ रही हैं। यदि आपको झाड़ू नहीं मारा गया तो महाराज को नजर लग सकती है।
अरे पंडित रामाकृष्णा विक्षिप्त हो गई, कुछ भी करवा रहे हैं। यदि हमें महाराज के कान नाक खींचने होते तो अभी इनकी खबर लेते।
अरे ऐसा कहीं होता है क्या?
हमारे यहाँ तो होता है, क्यों महाराज?
हाँ, पंडित रामाकृष्णा सत्य कह रहे हैं। हमारे यहाँ तीसरे विवाह में यदि ये सब रस्में पूर्ण ना की जाएं तो विवाह संपन्न नहीं माना जाता।
हाँ, और झाड़ू खाने के पश्चात तो आपको गोबर से स्नान भी करवाया जाएगा, नहीं तो तीसरी महारानी के प्राण संकट में आ जाएंगे।
अरे बंद करो ये अंधविश्वास की बातें, ये अंधविश्वास है, अंधविश्वास।
नहीं नहीं, हमारे लिए तो ये विश्वास विश्वास है।
अरे ये कोरा अंधविश्वास है,
तो आप अंधविश्वास में विश्वास नहीं रखते?
नहीं रखते हैं,
तो आप अंधविश्वास के घोर विरुद्ध हैं।
घोर विरोधी हैं।
अच्छा, तो महाराज का ये जो तीसरा विवाह हो रहा है ये क्या है? ये अंधविश्वास नहीं है? महाराज के प्राण संकट में हैं, उन्हें अंगूठियां पहनाई जाए, 11 बार महाराज के कान खींचे जाए, 3 दिन तक मौन व्रत रखा जाए, ये सब क्या है? ये अंधविश्वास नहीं है? किसी की दुकान के बाहर, किसी के घर के बाहर लौकी टंगी हुई है, कहीं चप्पल तो कहीं छतरी तो कहीं कद्दू टंग रहे हैं, ये अंधविश्वास नहीं है? और तो और मुख्य द्वार पर काले कपड़े में काला कोयला टांगा जाए, ये अंधविश्वास नहीं है? विजयनगर के जनमानस के हृदय में, मेरी अम्मा और मेरी पत्नी के मन में, गुरुवर के मस्तिष्क में, यहां तक कि आदरणीय महारानियों के मन में आपने अंधविश्वास का बीज बोया। क्यों? क्या आप उसी अंधविश्वास के बीज से अपने स्वार्थ की फसल नहीं उगाना चाहते? और तो और अपने परम मित्र की कन्या से महाराज का तीसरा विवाह करवाना चाहते हैं।
ये अंधविश्वास नहीं है। अरे ये तो अंधविश्वास की पराकाष्ठा है। जिस व्यक्ति का संपूर्ण व्यक्तित्व ही अंधविश्वास के आधार पर खड़ा हो, वो कह रहा है कि वो अंधविश्वास के घोर विरुद्ध है। ये तो आश्चर्य की बात है महाराज।
ले पंडित रामाकृष्ण ने फंसा लिया इसे अपनी बुद्धि के जाल में।
पंडित रामाकृष्णा की बुद्धि की बैलगाड़ी तो बड़ी तेज चलती है धनी। वो बुढ़ऊ <laughs> वहीं के वहीं मरे पड़े हैं।
तो अब अपने पक्ष में क्या कहना चाहोगे साधु महात्मा उर्फ बद्रीनाथ? हाँ, तुम्हारा सत्य हम सबके समक्ष उजागर हो चुका है। हमने अपने गुप्तचर तुम्हारे पीछे लगाए थे, जिन्होंने हमें यह बताया कि तुम कोई साधु महात्मा नहीं अपितु लुटेरे हो।
हे ईश्वर,
धिक्कार है तुम पर। तुम जैसे लोगों के कारण ही सच्चे साधु महात्माओं का यश कम होता है। लोग उन्हें संदेह की दृष्टि से देखते हैं। अब अपने इस कुकृत्य का वर्णन अपने मुख से करोगे अथवा हमारे सैनिक तुम्हें बंदी गृह में ले जाकर प्रताड़ित करके तुमसे सत्य उगलवाएं, क्योंकि अब तक तुम बंदी गृह जा भी सकते थे और नहीं भी जा सकते थे, परंतु अब पक्का जाओगे।
क्षमा महाराज, हमने ये सब कुछ जानबूझकर किया। मैंने ऐसे ही अंधविश्वास फैलाकर और भी राज्यों को लूटा। तत्पश्चात हमारी योजना थी कि यहाँ पर अंधविश्वास फैलाकर आपका विवाह अपने परम मित्र की कन्या से करा देंगे तो यहाँ की महारानी हो जाएगी। मैंने अंधविश्वास फैलाकर राजगुरु को तो वैसे ही बंदीगृह में भेज दिया था। मैं राजगुरु बनना चाहता था।
क्या
गुरुवर आप
गुरुवर, गुरुवर
ये रहे अपने बुढ़ऊ।
स्त्री के वेश में? गुरुवर ये सब क्या है?
महाराज, ये जो भेष है हमने इस दुष्ट, पाखंडी, दुराचारी, निर्लज्ज के कारण लिया है। छल किया इसने महाराज हमारे साथ। राजगुरु बनने के लिए अंधविश्वास के जाल में फंसाया तुमने हमें। हमारे महाराज की कान खिंचाई करवाई हमसे, वो भी 10-10 बार। छोड़ेंगे नहीं हम तुम्हें दुष्ट। एक शिव भक्त के साथ छल किया है तुमने, भगवान शिव तुम्हें भस्म कर देंगे। अरे वो क्या, हम ही तुम्हें अपने मंत्रों की शक्ति से भस्म कर देंगे। हमारे महाराज का अपमान करवाने का महापाप करवाया तुमने हमसे, दुष्ट।
क्षमा महाराज, ये पाप हमसे इस पाखंडी के कारण हो गया, क्षमा चाहते हैं महाराज।
गुरुवर, आपको क्षमा मांगने की कोई आवश्यकता नहीं। हम व्यर्थ ही आपको अपना पिता तुल्य नहीं कहते। आपने आज सिद्ध कर दिया, आप हमारे पिता से कम भी नहीं हैं। जैसे एक पिता अपनी संतान पर कभी कोई कष्ट नहीं आने देता, और यदि कष्ट आ भी जाए तो उस कष्ट को स्वयं अपने गले लगा लेता है। आज आपने भी तो वही किया गुरुवर। आइए हमारे गले लग जाइए। सैनिकों, इन दोनों को और इनके सहयोगियों को बंदी गृह में डाल दो।
रुको रुको, एक क्षण महाराज। तीन रस्में तो हो गई महाराज, अब वो गोबर रस्म शेष है, उसके मध्य में एक रस्म रह गई है, वो हम पूरी कर लेते हैं।
कैसी रस्म गुरुवर?
थप्पड़ रस्म महाराज। लेके जाओ इसे।
क्षमा तो हम दोनों भी मांगना चाहते हैं आपसे। इस अंधविश्वास में पड़कर हम दोनों आपका तीसरा विवाह कराने चले थे। हमें क्षमा कर दीजिए महाराज।
हाँ महाराज, हमें क्षमा कर दीजिए, हमसे भूल हो गई, परंतु पंडित रामाकृष्ण की सूझबूझ ने हम सबको बचा लिया। <laughs> और इसी प्रसन्नता में महाराज आज हम सबके लिए गोभी की खीर बनाएंगे। हाँ।
आज तो हम सबके समक्ष कहेंगे, समस्या विकट। गुरुवर अब क्यों?
कोई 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 चूक ना रह जाए इसलिए खींच दिया।